फॉरंसिक रिपोर्ट में हुआ खुलासा बातब में डूबने सो ही श्री देवी की मौत दुबई की होटल में बॉलीवूट सूपरस्ट्रा स्री देवी की मौत बातब में डूबने से हो गई थी फोरंसिंग जाच कर रहे दूबई के डॉक्टरों ने श्रीदेवी की पोस्त मॉटम में इस बाद का खुलासा किया है कि श्रीदेवी काडियाक अरेस के बाद बाथ टब में गिर गई थी कबरों के अनुसार श्रीदेवी के खूण में अलकोहल भी पाया गया है काडिया का अरेस के दोरान श्री देवी अपना बैलेंस खो बैटी और बात टब में गिर गई अस्पताल की तरफ से सारी आपचार रिक्ताइं पूरी हो गई है और डेथ सर्टिफिकेट भी जारी कर दिया गया है कुछ समय बाद वहाँ चार्टर विमान से श्री देवी का पार्थी शरीर मुंबई के लिए रवाना होगा और उम्मीद की जा रही है कि यहां रात आट बजे के आसपास विमान लैंड हो जाएगा कहा जा रहा है कि बोनी कपूर और श्री देवी को दूबई से मुंबई के लिए निकलना था लेकिन मुंबई आने से पहले बोनी कपूर अपनी पतनी श्री देवी को एक स्पेशल सब्प्राइज देना चाते थे वो श्री देवी को डिनर के लिए ले जाना चाते थे उन्होंने शाम को श्री देवी को अपने प्लान के बारे में बताया श्री देवी तुरं तयार हो गई दोनों ने 15 मिन तक एक दूसरे से बाते की उसके बाद श्री देवी तयार होने के लिए वाश्रूम में चली गई बोनी कपूर उस दोरान श्री देवी का इंतजार करते रहे जब वो कुछ देर तक बाहर नहीं आई तो बोनी कपूर ने दर्वाजा खटकटाया इसके बाद बोनी ने अपने दोस को फोन किया करीब रात 9 बजे पुलिस को इस बारे में सूचना दी गई 54 साल की श्री देवी की अंतिम फिल्म मॉम पिछले साल आई थी श्री देवी ने अपनी एक्टिंग से हमेशा लोगों को प्रभावित किया है साल 2012 में उन्होंने फिल्म इंग्लिस से इंडस्ट्री में कमबैक किया था उन्हें 2013 में पदमर्शी से नवाजा गया फॉरेंसिक रिपोर्ट में हुआ खुलासा बाद तब में डूबने सो ही श्री देवी की मौत दुबई की होटल में बॉलिवुट सूपरस्ट्रा श्री देवी की मौत बाद तब में डूबने से हो गई थी फॉरेंसिक जाज कर रहे दुबई के डॉक्टरों ने श्री देवी की पोस्ट मॉटम में इस बात का खुलासा किया है कि श्री देवी काडियाक अरेस के बाद बाद तब में गिर गई थी खबरों के अनुसार श्री देवी के खून में अलकोहल भी पाया गया है काडियाक अरेस के दोरान श्री देवी अपना बैलेंस खो बैटी और बाद तब में गिर गई अस्पताल की तरफ से सारी आपचार रिक्ताएं पूरी हो गई है और डेथ सर्टिफिकेट भी जारी कर दिया गया है कुछ समय बाद वहाँ चार्टर विमान से श्री देवी का पार्थी शरीर मुंबई के लिए रवाना होगा से बाते की उसके बाद श्री देवी तयार होने के लिए वाश्रूम में चली गई बोनी कपूर उस दोरान श्री देवी का इंतजार करते रहे जब वो कुछ देर तक बाहर नहीं आई तो बोनी कपूर ने दर्वाजा खटकटाए इसके बाद बोनी ने अपने दोस को फोन किया करीब रात 9 बज़े पुलिस को इस बारे में सूचना दी गई 54 साल की श्री देवी की अंतिम फिल्म मॉम पिछले साल आई थी श्री देवी ने अपनी एक्टिंग से हमेशा लोगों को प्रभावित किया है साल 2012 में उन्होंने फिल्म इंग्लिश विंग्लिश से इंडस्ट्री में कमबैक किया था उन्हें 2013 में पदमर्शी से नवाजा गया था